अमेरिका ने जब इराक पर हमला किया, अमेरिका ने जब सद्दाम हुसैन को फांसी दी, अमेरिका ने अपने आर्मी को अफगानिस्तान में घुसाया, जहां जहां अमेरिका की आर्मी घुस जाती है, अभी हिंदुस्तान के पुष्कर घुस जाती है क्या? वहां कोई कानून बनाते हैं अमेरिका, हाँ, उनके सार्वभौमत्व के लिए, तो क्या मोदी जी से चर्चा करती है, इंदिरा गांधी से चर्चा की थी कभी? ये हमारा मामला है। ट्रम्प से या कोई और देश को उससे कोई मतलब नहीं है। हम एक स्वतंत्र देश है, हमारी अपनी आर्मी है, हमारा इस जमीन का लैंड, लॉ ऑफ लैंड है, तो हम सोचेंगे। अमेरिका को कोई जरूरत नहीं है टेंशन लेने की, प्रेशर लेने की। हम यहाँ हिंदुस्तान वाले 370 निकलने के बाद टेंशन फ्री जी रहे हैं। हम 70 साल तक पाकिस्तान से चर्चा करते रहे, शांति की वार्ता करते रहे, तब भी कश्मीर की व्यवस्था और सिचुएशन अगर नहीं बदली है और कठोर कदम उठाए हैं, तो पाकिस्तान के साथ तो रिश्ते तोड़ने चाहिए थे, हमने तोड़ने चाहिए थे पहले से। हम तो हमेशा कहते थे कि हिंदुस्तान में जो जो टेररिज्म हो रहा है, बढ़ रहा है, वो तो पाकिस्तान की देन है। ऐसे पाकिस्तान से रिश्ते रखने में क्या मतलब था? पाकिस्तान को अगर हम आतंकवाद की फैक्ट्री कहते हैं, तो उस फैक्ट्री में हमारा एम्बेसडर जाकर बैठता है और उसके ऊपर बहुत से वहां हमने देखा कि बीच में जब हमारे एम्बेसडर ने ईद का एक पार्टी देने की कोशिश की, वहां भी उनको जाने से रोका लोगों को अपने एम्बेसी में पाकिस्तान ने। तो पाकिस्तान ने जो कदम उठाया है, मैं उसका भी स्वागत करता हूं, ये हमने करने चाहिए था। दिल्ली में जो पाकिस्तानी दूतावास है, वहां जो सेपरेटिस्ट लोग हैं कश्मीर के, उनको बुलाकर उनकी चर्चा करता है वो पाकिस्तान का एम्बेसडर या दिल्ली में, बंद कर तो यहाँ भी ताला लगाए। हमने बार बार ये मांग की है। मुंबई में अगर कोई पाकिस्तान का दिल्ली में है या किसी शहर में है, भगा दो सबको। कश्मीर हिंदुस्तान का अंदरूनी मामला है, वहां क्या करना है या क्या नहीं करना है उस बारे में हिंदुस्तान के प्रधानमंत्री, हिंदुस्तान का गृह मंत्रालय, हिंदुस्तान की आर्मी फैसला करेगी, पाकिस्तान वाले नहीं करेंगे। अगर वो किसी भ्रम में है तो उनका भ्रम अमित शाह ने तोड़ दिया है।